साथियों, हमारे देश की प्रगति का सबसे बड़ा अधार, हमारा किसान भी रहा है, चौरी-चौरा के संग्राम में तो किसानों की बहुत बड़ी भूमी का थी, किसान आगे बढ़ेंगे, आत्मी निर्वर बने, इसके लिए पिछले छे सालों में किसानों के लिए लगातार प्रयास किये गए हैं, इसका परणाम देश ने कॉरोना काल में देखा भी है, महामारी की चुनोतियों के बीच भी हमारा कृशिक शेत्र मजबूती से आगे बढ़ा, और किसानों ने रिकॉर्ड उत्पादन करके दिखाया, हमारा किसान अगर और ससक्त होगा, तो कृशिक शेत्र में से में ये प्रगती और तेज होगी, इसके लिए इस विज़ेट में कई कदम उठाए गए हैं, मंडियों किसानों के फायदों का बाजार बने, इसके लिए एक हजार और मंडियों को इनाम से जोड़ा जाएगा, यानि मंडि में जब किसान अपनी फसल बेचने जाएगा, तो उसे और आसानी हो जाएगी, वो अपनी फसल कहीं पी बेच सकेगा, इसके साथ ही ग्रामिन छेत्र के लिए इन्फास्ट्रक्चर फंड को बढ़ा कर 40,000 करोड रुपिय कर दिया गया है इसका भी सीधा लाप किसान को होगा ये सब फैसले हमारे किसान को आत्मनिर पर बनाएंगे कुरुची को लाप का व्यापार बनाएंगे यहाँ यूपी में जो केंदर सरकार ने जो प्रधान मंत्री स्वामित्व योजना की शुरू किई है वो भी देश के गावों के विकाफ में अहम भूमिका निभाने वाली है इस योजना के तहट गाव की जमीनों गाव के घरों का कागज गाव के लोगों को दिया जा रहा है जब अपनी जमीन के सही कागज होंगे अपने घर के सही कागज होंगे तो उनका मुल्य तो बढ़ेगा ही बैंकों से बहुत आसानी से कर्ज भी मिल जाएगा गाव के लोगों के घर और जमीन पर कोई अपनी बूरी द्रश्टी भी नहीं डाल पाएगा इसका बहुत बड़ा लाब देश के छोटे किसानों को गाव के गरीब परिवानों को होगा